हेलो फ्रेंग्स नमस्कार आज हम आपको टमाटर की फल यह दिखा रहे हैं यह क्यों दो गमलों में लगाए गए थे वह बहुत ही सुन्दर ढंग से यह पहुत आप देखेंगे कितने फल लदे हुए है फल लगाते से हमें यह ध्यान देते हैं कि जो मिट्टी तयार करते हैं मिट्टी में बर्मी कमपोश्ट गोवर की खाद मिट्टी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं मिलाने के बाद बहुत लगाते हैं समय समय पर पानी देते रहते हैं यह फल तैयार होते हैं आप अपने घर के उप्योग के लिए अपने खाना बनाते समय इस्तेवाल कर सकते हैं वाकई में अगर आपके पास ज्यादा जगा है तो और भी गमलम लगा सकते हैं या जमीन पर भी लगा सकते हैं पौद का चुनाओ करते समय आपको अच्छी वराइटी के पौद लेने हैं टमाटर सब्जियों में आपको मालूम ही है टमाटर का इस्तेमाल होता ही होता है और कितने खूबसूरत लग रहे हैं कितने प्यारी टमाटर लग रहे हैं और भी घर के आपके घर के गमले में तैयार हुआ यह टमाटर है जो कि वाके ही में आपको सुन्दर लगेगा पॉस्टिक लगेगा जैसा कि आप जानते भी है टमाटर में बहुत से मिनर्स पाय जाते हैं जो स्वास्त के लिए लाबदायक होते हैं आप अपने समय के इस्तेमाल पार्ट टाइम कर सकते हैं और यह आपको टमाटर अच्छे अच्छे भी लगेंगे इस्तेमाल करते समय इसका स्वाध आपको बहुत ही अच्छा लगेगा कि सबसे बड़ी बात यह कि आर्गेनिक फार्मिंग के तहती तयार ओआ कोई भी लुट भी नहीं किया गया इसमें आप इसमें नीट्रियंट के लिए नाटरोजन फासवरस पोटास माइक्रो निट्रियंट के के लिए इसमें आप गोबर के खाद कंपोश्ट फार्मियाड मैनोर बर्मी कंपोश्ट कोको पेट यह सब जो मिलाते हैं उससे भी न्यूट्रिन तयार होता है कि मात्रिन दो गमलो में इतने फल तोड़ा रहे हूं ! आप अपने समय के लिए अपने घर के गमलो में इस्तेमाल कर सकते हैं और यह आपके स्वास्त के लिए